Namaskar dosto, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज हम बात करने वाले हैं firmware के बारे में। मैं आज आपको बताऊंगा कि firmware क्या होता है, कैसे काम करता है, कौन से कौन से डिवाइसेस में काम करता है। मुझे ये पता है कि आप ज़रूर रिमोट कंट्रोल का इस्तेमाल करते होंगे, क्योंकि आजकल जो टीवी होते हैं या डीवीडी प्लेयर्स होते हैं उसमें मोस्टली रिमोट कंट्रोल का इस्तेमाल होता है। बहुत ही कॉमन सी चीज़ हो गई है और सभी इस्तेमाल करते हैं। क्या आपने कभी ये सोचा है कि आपके रिमोट कंट्रोल के अंदर भी तो कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है जो काम करता है, या ट्रैफिक लाइट्स के अंदर भी तो कोई सॉफ्टवेयर हो सकता है। आपका जो टोस्ट मेकर है, आपका जो डिश वॉशर है, आपकी जो वॉशिंग मशीन है, उनके अंदर भी तो कोई ना कोई सॉफ्टवेयर ज़रूर होगा ना, कि वो जैसे जैसे काम करती है कुछ प्रोग्रामिंग तो ज़रूर हुई होगी। ऐसे डिवाइसेस में सॉफ्टवेयर नहीं होते हैं मोस्टली, वो firmware होता है। Firmware भी एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर ही होता है जो कि फैक्ट्री से डल के आता है नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में। अब मुझसे लोग पूछेंगे सर नॉन वॉलेटाइल मेमोरी क्या होता है? मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, दो तरीके की मेमोरी होती है, वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल। वॉलेटाइल मेमोरी वो होती है जिसमें अगर आप पावर कट कर दें तो उसके अंदर डेटा नहीं रहता, जैसे कि रैम। आपको पता है कंप्यूटर कैसे काम करता है, ऑन होता है, डेटा रैम में जाता है, स्टार्ट होता है, रैम काम करता है। जैसे ही कंप्यूटर बंद होता है बंद होता है रैम में से जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है सब इरेज हो जाती है, मतलब वो टेम्पररी मेमोरी होती है। ऐसे ही नॉन वॉलेटाइल मेमोरी भी होती है जो कि परमानेंट मेमोरी होती है, जैसे कि आपका मेमोरी कार्ड, आपकी hard disk, floppy disk, CD, ये सब जो चीज़ें होती हैं ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती हैं। ठीक है, अब जो firmware होता है वो किसी भी डिवाइस की नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में होता है, परमानेंटली स्टोर्ड होता है। अब 2013 के बाद से जो भी firmware मोस्टली आए वो अपडेट हो सकते थे। जो पहले firmware होते थे पुराने डिवाइसेस में वो अपडेट नहीं होते थे। अब firmware एक सॉफ्टवेयर है तो जाहिर सी बात है कि वो अपडेट हो सकता है। अब मुझसे लोग पूछेंगे सर ये firmware अपडेट क्यों करते हैं? Firmware अपडेट तब किया जाता है जब किसी एग्जिस्टिंग firmware में किसी डिवाइस में कोई बग हो, कोई कमी हो जिसको सुधारना हो, तो हम उसका सॉफ्टवेयर अपडेट करते हैं। ऐसे ही firmware अपडेट करते हैं। सॉफ्टवेयर में और firmware में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, अगर देखा जाए तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, और एक तरीके से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। ठीक है, तो ये समझने वाली बात है। अब firmware रिमोट कंट्रोल में भी हो सकता है, firmware वॉशिंग मशीन में भी हो सकता है, ट्रैफिक लाइट में भी हो सकता है, और ज़्यादातर ये मोस्टली अपडेट नहीं करते हैं लोग। ठीक है, वो ज्यों का त्यों ही रहता है। जो सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंटली चीज़ अपडेट होती है वो होते हैं सॉफ्टवेयर। Firmware फैक्ट्री से डला हुआ वो सॉफ्टवेयर होता है जो कि डिवाइस की स्टेबिलिटी और सही से काम करने में उसको मदद करता है। अब इसका इस्तेमाल जो हैकर्स होते हैं, जो क्रैकर्स होते हैं, जो थोड़े टेक्निकल पर्सन होते हैं, वो यूज़ करते हैं, जिसको firmware hacking कहा जाता है। मेरा चैनल थोड़ा सा एथिकल हैकिंग के ऊपर ज़्यादा कंसंट्रेट करता है, तो यहाँ कोई भी चीज़ अगर हैकिंग से रिलेटेड आती है किसी भी टर्म में तो मैं इसको ज़रूर डिस्कस करता हूँ। तो अब मैं firmware hacking के बारे में बताऊँगा।
आपने जान लिया firmware क्या होता है? एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर जो आपके डिवाइस डिवाइस के साथ लोड होके आता है। सॉफ्टवेयर के सॉफ्टवेयर ही होता है, लेकिन उसको अलग नाम दिया जाता है क्योंकि फैक्ट्री से वो डल के आता है। जो firmware होता है वो आपके remote control, dish wash dish washer में बर्तन धोने की जो मशीन होती है, कपड़े धोने की जो मशीन होती है, टोस्टर होता है, ट्रैफिक लाइट होती है, इनमें डल के आता है, इवन खिलौनों में डल के आता है, ठीक है। अब ये पता चल गया आपको firmware क्या होता है और ये कहाँ स्टोर होता है, ये नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में स्टोर होता है। अब मैं आपको firmware hacking के बारे में बताऊंगा और ये क्या होता है और कैसे इस्तेमाल किया जाता है। देखिए, कई ऐसे डिवाइसेस होते हैं जिनकी फंक्शनैलिटी बहुत अच्छी होती है, जिनके फंक्शंस बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन ख़राब firmware की वजह से उनकी वो फंक्शनैलिटी पूरी काम नहीं कर पाती है। आपने देखा होगा जो अलग अलग कंपनीज के, जैसे आइडिया का, एयरटेल का डोंगल आता है, ठीक है, डेटा कार्ड आता है जिसमें सिम लगाकर हम नेट चलाते हैं। अब ऐसे डेटा कार्ड्स भी आते हैं जिनमें सिर्फ एक ही कंपनी का सिम चल पाता है। कि मान के चलिए अगर आइडिया का नेट सेटर आपने ले लिया, आइडिया का डोंगल ले लिया, तो उसमें आइडिया का सिम डालकर ही चलेगा। क्यों? आइडिया ये चाहता है कि आप उसी का सिम उसके डिवाइस में यूज़ करें। अब ऐसे केस में जो लोग होते हैं वो उस आइडिया नेट सेटर के firmware को चेंज कर देते हैं। तो जो firmware वहाँ से डल के आता है वो आइडिया की तरफ से डल के आता है और वो कुछ इस तरीके से डिज़ाइन होता है कि सिर्फ उसमें आइडिया का सिम चल सकता है। लेकिन अगर आप उसके firmware को बदल दें और ओरिजिनल वाला कर दें जो उस डिवाइस में पहले था, तो आप कोई भी सिम चला सकते हैं। उसको अनलॉक करना बोलते हैं, अनब्लॉक करना बोलते हैं, ठीक है, या डिग्रेडर भी बोला जाता है। मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो डोंगल्स होते हैं ना, मोस्टली मैं आपको एक रफ आइडिया दे देता हूँ कैसे काम करता है। जो डोंगल्स होते हैं ना, उनमें उसके firmware को चेंज कर देते हैं वो लोग, ठीक है। तो आप उसके firmware को डिग्रेड भी कर सकते हैं। फर्मग्रेड अप, फर्म, firmware अपग्रेड तो होता ही है, अगर उसको आप डिग्रेड भी कर देंगे ना तो भी वो अनब्लॉक हो जाएगा, क्योंकि एक पर्टिकुलर firmware में वो इंस्ट्रक्शन है ना कि वो सिम नहीं चलेगा। उसको डिग्रेड कर देंगे तो firmware चेंज हो गया है उसी डिवाइस का, लेकिन डिग्रेड हो गया, दूसरा हो गया, तो वो सिम, सारे सिम उसमें काम करना शुरू कर देते हैं। ऐसे ही आप अलग अलग फंक्शनैलिटी डालते हैं। आपको पता है अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं तो कस्टम रोम आते हैं उसमें। कस्टम रोम का मकसद क्या होता है कि आपको फंक्शनैलिटी ज़्यादा दी जाए, फीचर्स ज़्यादा दी जाए जो फैक्ट्री से नहीं आए, जो कंपनियां नहीं दे पाई। खुद घर में लोग घर में अपने बनाते हैं firmware, उसको मॉडिफाई करते हैं और डालते हैं ताकि डिवाइस की स्टेबिलिटी अच्छी हो सके, उसको मन मुताबिक वो कस्टमाइज कर सके, ठीक है। मैंने आपको बता दिया आज हमने क्या सीखा, firmware क्या होता है, वॉलेटाइल और नॉन वॉलेटाइल मेमोरी क्या होती है और firmware hacking क्या होता है। अगर आपके कोई सवाल हैं तो कमेंट में आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपके सवालों के जवाब दूं। अगर आप नए हैं तो Mere channel को subscribe कीजिए, इस video को like कीजिए और दोस्तों के साथ share कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे नई video में। Thank you so much and good bye.